Hello friends, मेरा नाम है Ritu and welcome to my channel Learn Vocabulary with Ritu. तो आज का वर्ड है वो है Postpone या Postpone. इसे दोनों तरह से कह सकते हैं, Postpone या Postpone. तो इसकी स्पेलिंग देख लेते हैं, P O S T P O N E, postpone या Postpone. इसका मतलब भी जान लेते हैं। किसी काम, प्रोग्राम, कार्यक्रम या किसी भी फंक्शन या शादी को आगे के लिए खिसका देना या किसी काम को आगे के लिए टाल देना। जैसे कि कोई प्रोग्राम पंद्रह तारीख को होना था, लेकिन किसी कारण उस प्रोग्राम को अठारह तारीख को खिसका दिया या टाल दिया अठारह तारीख तक, या Postpone कर दिया। मतलब जो पंद्रह तारीख को जो कार्यक्रम होने वाला था या कोई भी शादी होने वाली थी वो अठारह को डिसाइड कर दिया, उस अठारह तारीख को खिसका दिया या अठारह तारीख तक टाल दिया, Postpone कर दिया। एग्जाम्पल देख लेते हैं। They decided to postpone their marriage until next year. उन्होंने अगले साल तक अपनी शादी को स्थगित करने का फैसला किया। स्थगित का मतलब होता है Postpone, मतलब आगे के लिए टाल देना कोई काम। मतलब इस सेंटेंस का मतलब है कि, कि जो शादी इस साल होने वाली थी उन्होंने उस शादी को अगले साल के लिए अपनी अपनी शादी को अगले साल के लिए Postpone कर दिया। मतलब कैंसिल नहीं किया लेकिन आगे के लिए टाल दिया, अगले अगले साल के लिए उन्होंने फैसला किया। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, Postpone का मतलब समझ में आया होगा। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।